Hello students, आज हम डिस्कशन करेंगे या Short trick method से कुछ क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। इसके Short trick क्या है आज की? Short trick pair of linear equation in two variable, इससे रिलेटेड हम Short trick करेंगे। ये दो इक्वेशन दी हुई है और वेरिएबल्स उसमें टू हैं, तो उनको कैसे सोल्व करेंगे, यानी x और y की वैल्यू कैसे Short trick के से हम सोल्व करेंगे। तो सबसे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके इसको शेयर करें। कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स अवश्य शेयर करें। देखिए कि क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन दिया हुआ है 3x minus y equal 3 and 9x plus 3y equal 9। देखिए ये क्वेश्चन दिया हुआ है, क्वेश्चन ये दिया हुआ है, आपको इसको Short trick से सोल्व करना है। तो देखिए कि मैं इसको Short trick से बहुत ही कम समय में इसको सोल्व कर दूंगा, बहुत ही कम समय में इसको सोल्व कर दूंगा। यहाँ y की वैल्यू क्या होगी, यहाँ y का सोल्यूशन 0 आएगा और x की वैल्यू क्या आएगी, 1 आएगी। मुझे बस इतना ही टाइम लगा और इसको मैंने सोल्व कर दिया। तो इतना कम टाइम लगा है और इसको सोल्व कर दिया। इसके पीछे भी एक रीजन है, इसकी एक टाइप है। जब ये टाइप होगी तभी हम y की वैल्यू 0 लेंगे। हमेशा हमेशा ही ऑलवेज y हमेशा 0 होगा यहाँ पे। तो इसके लिए टाइप क्या है, टाइप कौन सी बनती है, ये टाइप फर्स्ट बनती है कि if ratio of y variable, ratio of x variable, ratio of x variable and ratio of constant terms is equal, then always solution of y equal 0। तब हमेशा y क्या होगा, इसमें जीरो होगा। कब? जब ratio of x variable and constant term का रेशियो इक्वल हो तब हमेशा y क्या होगा, जीरो होगा। और जब हमें पता लग गया कि y zero है तो आप इस इक्वेशन या इक्वेशन में y की वैल्यू पुट करके, जैसे यहाँ मैंने y की वैल्यू क्या किया, y की वैल्यू जीरो आ गई तो जीरो पुट किया तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, 1 आ जाएगी। तो इस टाइप से आप इसको सोल्व कर सकते हैं। अब इसको देखो करके दिखाता हूँ मैं आपको कि कैसे इसका, देखिए यहाँ पे जो x variable है उसका जो रेशियो क्या होगा वो 3/9 यानी 1/3 होगा। Y है उसके लिए क्या होगा रेशियो माइनस का 1/3 या माइनस 1/3। और जो कांस्टेंट है उसका क्या है 3/9, ये रहा 3/9 को कट कीजिए क्या है 1/3। तो आप देखिए कि ये कांस्टेंट है और ये x का, ये x variable का रेशियो है और ये कांस्टेंट का रेशियो है, वो क्या है इक्वल है। तो इक्वल है then तब क्या होगा, सोल्यूशन क्या बन जाएगा आपका y zero बन जाएगा, y zero बन गया। अब y की वैल्यू आप फर्स्ट या सेकंड इक्वेशन कहीं पुट कीजिए। मैंने फर्स्ट इक्वेशन में y को जीरो पुट किया तो 3x minus y equal y zero हो गया, तो 3x equal 3, तो यहाँ से क्या आ जाएगा x equal 3/3, cut कीजिए कितना आया 1, तो x की वैल्यू कितनी आ गई 1 आ गई। तो इस टाइप से आप इसको बड़े इजी तरीके से कम टाइम में सोल्व कर सकते हैं, बहुत ही कम टाइम में इसको सोल्व कर सकते हैं। अब देखिए आप सेकेंड टाइप क्या है, if ratio of y variable and ratio of constant term is equal, then solution होगा जो आपका वो x equal 0 always होगा। अब ये फर्स्ट टाइप क्या थी कि उसमें x variable और कांस्टेंट टर्म का रेशियो इक्वल था, तब क्या था y 0 था। जब x का वेरिएबल x और कांस्टेंट का रेशियो इक्वल हो तो क्या होता है y 0 होता है। जब y और कांस्टेंट का रेशियो इक्वल है तो क्या होता है x equal 0। अब इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। देखिए क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया हुआ है आपका माइनस का 3x plus का y equal 3 and 9 x plus 3y equal 9। आप देखिए यहाँ पे जो x है उसका रेशियो क्या आएगा, x variable का रेशियो माइनस का 3/9 कट कीजिए माइनस का 1/3। Y के लिए क्या आ गया यहाँ पे आप देखिए 1/3 और कांस्टेंट के लिए क्या है 3/9 कट कीजिए 1/3। तो ये कांस्टेंट का रेशियो था और ये y variable का रेशियो था, तो इक्वल आ रहा है, यानी y variable का रेशियो और कांस्टेंट का रेशियो इक्वल आ रहा है। तब सॉल्यूशन क्या बनेगा आपका, x equal 0। x की वैल्यू क्या होगी हमेशा 0 होगी। तो x की वैल्यू आप फर्स्ट इक्वेशन में पुट करोगे 0 प्लस y equal 3, तो y की वैल्यू कितनी आ गई 3 आ गई, y की वैल्यू 3 आ गई। आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं, x को यहाँ 0 पुट किया, 0 3 इक्वल 3 हो गया ना। देखिए x इसमें पुट कीजिए 0 प्लस 3 इक्वल 3, तो आपका जो आंसर है वो भी क्या है, राइट है। तो इतने कम टाइम में आप इसको सोल्व कर सकते हैं। जहां आपका 3 या 4 मिनट लगने थे, वहां आप इसमें कम से कम 30 सेकंड या 40 सेकंड में ही इसको सोल्व कर सकते हैं। तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जब सोल्व करने हैं या कंपटीशन में इसको सोल्व करना है या क्वेश्चन को वेरीफाई करना है, तब आप इस मेथड का यूज करके बड़ी इजीली तरीके से इसको सोल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूँ, आपको उनको सोल्व करना है और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट शेयर करनी है, उनके आंसर को शेयर करना है। सॉल्व क्या है क्वेश्चन, इसी टाइप के क्वेश्चन हैं, उनको आपने सोल्व करना है और कमेंट बॉक्स में उनके आंसर्स शेयर करने हैं आपने। फर्स्ट, सेकंड, 2x minus का 2y equal 5, 4x plus का 5y equal 10, third, x plus 2y equal 10, 2x plus का 3y equal 15, fourth, 2x minus का 3y equal minus 5, 4x plus का 6y equal 10 and fifth, 5x minus का y equal 9, 10x plus 3y equal 18, 6 minus का 3x plus का 5y equal 18।
18 and 2x plus का 15y equal 54। आपको इन क्वेश्चंस को सोल्व करके कमेंट बॉक्स में अपने आंसर्स को शेयर करना है और जो Short tricks मैंने बताई है उसी Short trick से इसको सोल्व करना है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, ये Short trick आपको पसंद आई होगी। इसकी जितनी हो सके आप प्रैक्टिस करें और बहुत ही कम टाइम में आप इसको सोल्व कर पाएंगे। Thank you, धन्यवाद।